So, hey what's up guys, स्वागत सभी गणा यह वीडियो में, आज की स्वीडियो हम सॉलुशन देखने सारे preparing and aggregation data for visualization using cloud data prep बहुत easy way मैं समझाऊंगा, तो बिल्कुल confusion नहीं होगा, इस lab में काफी जाधा steps आपको complete करनी है, इसको copy करना password को, and इसको console को left click करके इन को में विंडो में open करना ठीक है, उससे फिर email ID के लिखिया जाएगे, enter press करना, then password जो copy करता पेस्ट करना, enter दबाना ठीक है, अब इदर काफी बार I understand पूछता है, काफी बार नहीं पूछता है, तो यह चीज़ ध्यान रखना ना पूछे, तो बिल्कुल टेंशन लेनी है, कभी बार नहीं भी पूछता है, उसके अधर agree and continue पी बार पूछता है अंदर, जैसे अभी मेरे case में पूछेगा, क्योंकि अभी I understand आया है, काफी बार नहीं आता है तो नहीं भी पूछता है, यह मैंने सर्च कर लिया, फर्स्ट फॉल उप्शन पे क्लिक कर देना, इसे open हो जाने देना, open होने में एक मिनिट या 30 सेकंड लगता है, यह 30 सेकंड में open हो जाएगा, इधर आके इस पे tick mark कर देना, and accept पे क्लिक कर देना, इधर आके आपको इस पे tick करना है, and agree and continue पे क्लिक कर देना है, इधर जाके allow पे क्लिक कर देना, and यह इसे load हो जाने देना, जैसे यह load होगा, हमारे को एक email चूज करने को option आएगा, उससे पे लाग को क्या करना है, इधर task 1 पे क्लिक कर लेना, तो task 1 अभी हम करी रहे, चीक है तो वापे से back आजाना इधर, and wait करो इसके complete होने का, यानि load होने का, and sorry guys बाहर से जोग भी noise आ रहे, आपकी email id लिखे आ गई है, इसको check कर लेना एक बर अपने main blocks, इधर GCP के project id आपको दी हुई है, यही है कि नहीं है और अगर यह ना हो, तो आपको क्या करना है, ये username होगा वह, तो username यही है कि नहीं है, वह चेक करने ना हो, तो use another account प्रक्लिक करके इसको enroll कर ले ना ठीक है अभी मेर में है तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूं then allow पर मैं क्लिक कर देता हूं and या wait करो बस इसके load होने का इधर जाके check my promise पर क्लिक करना and by checking पर क्लिक करना box पर and accept पर क्लिक कर देना and यहां हम sign होने चुक है अपने cloud data prep के अंदर continue पर क्लिक कर देना and यहां आपका काम complete हो चुक है task 1 आपका complete हो जाएगा बीना किसी problem के second task की और चलते है तो हमें क्या करना है लोग को create करना है जिसका नाम होगा Rainer Climb full stop को copy मत करना guys full stop को copy कर लोगे तो problem आपको आगे आपको क्या करना है इधर आना है create new के plus icon पर क्लिक करना है मैंने क्लिक कर दिया है and then इसके बाद untitled flow पर क्लिक करना है and इधर इसको नाम दिदे नहीं है spacing का ध्यान देना कि कई आपने गलत spacing तो नहीं कर दिया and then okay पर क्लिक कर देना यह हमारा काम हो चुक है अब आपको क्या करना है इधर से data set को connect करना है कैसे करेंगे so click on the plus under data set to add a new source क्या करना है cloud source के आपको अपनी project id देखनी है so project id आपकी यह है याद रखना मेरा 03 आपको कुछ और होगा so yeah मैंने इधर चेक कर लिया इधर आउंगा connect पर क्लिक करूँगा अले plus पर क्लिक करूँगा इधर जाके import data set पर क्लिक करूँगा इधर क्या करना है आपको यह 206 को जो है copy करना है and then इधर start option दिख रहा है इस पर click कर देना है then save पर click कर देना है then इसको create पर click कर देना है and then यह load हो रहा है इसे पहले load हो जाने तो एक बार यह load हो चुका है import and add flow पर click कर देना तो इधर इंपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा आपका task 2 जो है वो भी complete हो गया है ये सब चीज़ें हमने कर लिए है आपका अला task जो है complete हो चुका है task 3 पे चलते task 3 पे आपको क्या करना है आपको double click करना है recipe note पे dataset with parameter recipe वाले पे तो कुछ changes करने है वो मैं समझा तो tension मतलो ठीक है नीचे scroll करना ये सब आप skip कर सकते हो ये सब आपको क्या करना है आपको क्या करना है बस under collect new sample में आपको random select करना है मैं बता तो कैसे करना task 3 एक दो click के ही काम है तो ये बना हुआ आज चुका है हमाँ सामने open हो चुकिए अब आपको क्या करना है ये initial data जो दिख रहा है इस पे collect अपना mouse लेक्ट लेक्ट आना है नीचे collect new sample पे click कर देना जैसे click करोगे got it इधर आएगा थे कोई ये mouse दिख रहा है यहाँ पे got it पे click करना then random पे select करना then quick select now तो quick select करना and then collect पे click कर देना ये वाला काम हमारा हो गया है इसे automatically हो जाने दो चीक है and ये आपका task 3 complete हो गया अब हम चलते है task 4 पे task 4 पे आपको normally सीधे आना है इधर इधर आने के बाद आपको क्या करना है rainer climbs के उपर पे click करना है एक और नया data set जो है उसे import करना है but इससे पहले एक बार में चेक करना है तो हमने सारी steps कर लिए और कुछ changes तो नहीं करना है तो वो में एक बार check out कर लिता हूँ so यहां और कुछ हमें नहीं करना है बागे सारी चीज़े सहीती तो यह आला task complete होगा है पर हमें आना है सीधे नीचे स्क्रोल करते जाना यह यहां पर आ जाना बस इस वाले path को copy कर लेना यह मैंने copy कर लिया है spacing का ध्यान देना वरना search करोगे तो नहीं आएगा यह हो चुका है देखो इदर लिखा चुका है now available बस इस पर आना क्लाइम उपर दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना अब वापिस से front page पर आ जाओगे इधर जाने के अधाक को add dataset पर क्लिक करना है जैसे क्लिक करोगी import dataset पर क्लिक करना उपर जाके अपने जो भी copy कर था पेस्ट करना है इदर search bar में यह plus के icon पर क्लिक कर देना बस इसको जो है load हो जा इधर या import and add to flow पर क्लिक कर देना यह हमारा काम जो है complete हो गया है इधर इधर को आ चुका एक और नया फाइल इधर plus पर क्लिक करना और add new recipe पर क्लिक कर देना बस अब वेट करना खुछ भी क्लिक मत करना और एक minute में आपका एक और नया dataset आ जाएगा आपके सामने तो वेट करो यानि एक recipe आपके सामने आ जाएगी ठीक है अब इधर क्या करना है आपको डबल क्लिक करना है तो अगेन एक Excel टाइप की sheet आपके सामने open होगी जैसे मेरे सामने हो गई है यह load हो रही है इसे load हो जाने दो back आना आक को क्या करना है नीचे स्क्रोल करना है यह सारे काम हमने जो है कर लिया है तो यह आपको टेंचनल है की ज़र्वत नहीं है हमने पुरा task जो है वह complete कर लि ओके गाइस मैं आपको बता देता हूँ तो वापिस दर आना यह data cleanup पे इधर multi-day preparation total multi-day snowfall total और snowfall inches को आपको जो है decimal में convert करना है इधर आएंगे यह रहा multi-day preparation total इसके arrow पे क्लिक करना change type पे click करना मतलब क्लिक नहीं करना है mouse ले जाना और इधर जाके decimal पे click कर देना उसके बाद आखको क्या करना है multi-day snow रहका सा इसको इधर scroll करना ठीक है हलका सा scroll करेंगे तो multi-day snow total आ गया है इसके arrow पे click करना change type पे अपना mouse ले कर आना इसको जो है integer पे sorry guys इसको arrow पे लेकर आन चेंज पर लेके आना and decimal पे क्लिक कर देना यह हमारा काम हो गया है दोनों को हमने कर दिया multi day preparation total multi day snowfall total आप क्या करना है snowfall inches को भी decimal में convert करना है इधर आना वापिस से हलका चाहर स्क्रोल करना इधर आपको दिख रहा होगा snowfall inches इसके arrow पे क्लिक करना change type पे अपना mouse लेके आना इसको डेसिमल में convert कर देना यह जो है हम लेके आ चुक है हमने अपना task complete कर दिया यह वाला जो पार्ट है इसके पे ओकर क्लिक करना इसको delete कर देना यह हमने extra में कर दिया था इसलिए मैं ऐसा कर रहे है आपने नहीं कर रहा है तो फिर आपको कोई दिखकत नहीं है नीचे स्क्रोल करना यह हमना task complete हो चुका है अब आपको क्या करना है अब आपको नीचे स्क्रोल करना है preparation inches के अंदर and इधर आपको multi-day preparation total column find करना है यह सा आपको करने की जरुबत नहीं है ठीक है यह आप skip कर सकते हो नीचे scroll करना सीधे सीधे नीचे scroll करोगे तो 5 वाली line पर आना आपको multi-day preparation total जाले part को find करना है तो इसको आपको क्या करना है, copy करने के बाद इधर आना, अब इधर आके Ctrl F पर प्रेस करना, Ctrl plus F, ठीक है, and then इधर पेस्ट कर देना, आपको यह उस row पर लिए आएगा, then escape पर क्लिक, sorry guys, then इधर जाके enter पर प्रेस कर देना, and yeah, हमारा काम हो गया है, अब मैं इसको उपर ले लेता हूँ, and yeah, इधर हमें कई न कई पर आ गया, यह preparation inches हमें दिख गया है, यही चाहिए था, multi-day preparation total, okay, multi-day preparation total हमें find करना है, तो देखना पड़ेगा, यह कहां पर आएगा, इधर scroll करना, करते जाना, करते जाना, करते जाना, तो यह यह रहा, multi-day preparation total, ठीक है, इसको हमें क्या करना है, इसको हमें select करना है, then हमें select करना है, preparation inches को, कैसे करेंगे, control को press करके रखना, and then multi-day preparation total पे, mouse से click करना, ठीक है, then आको क्या करना है, preparation inches पे click करना है, control को छोड़ना मत, press करना, इसको भी mouse से, यह दोनों आ गए अब control को release कर देना छोड़ देना and then create new column पे first value option पे click कर देना यह मैंने कर दिया then edit पे click करना जैसे edit पे click करोगे कुछ इस type का आपके समने interface open हो जाएगा यह open हो गया अब आपको क्या करना है अब आपको इनको नाम देना है कुछ तो क्या नाम देंगे आप तो merge preparation आपको इसका नाम देना है यह मैंने merge preparation मैंने copy कर लिया सबसे पहले तो इधर आएंगे इधर आके जो है इधर में इसका नाम को paste कर देता हूँ then add पे click कर देता हूँ merge snowfall को copy कर लो full stock copy मत करना error जाएगी ठीक है then again control press करना merge snowfall total गिरा एक इस पे mouse से right click करना control के साथ साथ control अभी छोड़ना मत ठीक है उसके बाद हमें क्या करना है multi day preparation total शाइद इसी को select करना है हमें multi day snowfall total को हमें select करना है और इधर से multi day snowfall total तो हमने select कर लिया है एक सेकंड गाइस मैं को बाद दीक लूँ so snowfall inches को हमें select करना है चीक है तो snowfall inches जो है इस side में लेगा हमें इस side scroll करना तो देखो snowfall inches है control अभी मैंने release नहीं कर रहा है तो इसको मैंने select कर लिया again control को छोड़ूँगा में इधर से then multi day नीचे जो create a new column दिख रहा है इसके उपर first option पर click करना again edit पर click करना जैसे edit पर click करोगे वापे से इधर आना इधर आने कराओ आपको क्या करना है merge snowfall इस नाम को copy कर लेना इधर आना इधर आने कराओ इस नाम को जो है paste कर देना and then add पर click कर देना जैसे करोगे आपको यह आला टास्क है यह भी complete हो जाएगा अब आपको क्या करना है अब आपको जो यह last change merge snowfall हमारे column बना होगा उसको decimal में convert करना है ठीक है कैसे करेंगे तो again merge snowfall हमारे इधर है यह राफ मैं आपको दिखा देता हूँ यह आपको इधर दिख रहा होगो merge snowfall इसके arrow पर click करना हलका सा and change type पर अपना mouse लेकर आना है इसको जो है एक second change type पर mouse लेकर आन decimal पर click कर देना तो यह हमारे decimal में convert हो चुका है ठीक है उसके बाद हमें क्या करना है यह add comment वाला section आप छोड़ सकते हो ठीक है उसके बाद नीचे scroll करते जाओ करते जाओ यह सब आप skip कर देना यह सब आपको करने की जरवत नहीं है सीधे aggregate data पर आ जाना ठीक है कैसे तो हम आपको क्या करना है इधर आना है इधर जो arrow दिख रहा है इस पर click करना है and then data set with parameter पर click कर देना है अब data set और parameter वाले उस पर आ जाओगे ठीक है हम आचुके इधर आपको क्या करना है नीचे scroll करना है यह सब हमने जो है अल्डेडी कर लिया है यह सब आपको करने की जरवत नहीं इस इधर पाइवट करना है अब हमें पाइवट करने के बाद आपको क्या करना है row label को date को select करना है तो इधर आना है इधर आने के बाद पाइवट यह रहा option यह मैं click करता हूँ and click करने के बाद पाद column label को छोड़ देना इसको select करना second वाले के arrow को then इधर date को select करना and then नीचे कईपे भी press कर देना formula के लिए आकको क्या करना है नीचे scroll करना इधर आकको formula दिख रहा है इसको जो है आकको copy करना है सबसे पहले इतने पाट को इधर आना वापिस से back इधर आके इसको paste करना enter दबाना again back आना इधर आके second वाले column को copy कर लेना यह मैंने copy कर लिया है वापिस इधर आना इधर आके paste करना enter दबा देना ठीक है और नीचे आप कईपे भी press कर देना ऐसे खाली space में and then बस आकका काम हो गया है इसको आकको जो है add कर देना यह मैंने add कर दिया यह हमारा काम खतम हो गया अब आकको क्या करना है वापिस से back आना है अब आकको जो है divide function का use करना है and divide function के बाद आकको उसमे math function के अंद आकको divide function का use करना है कैसे करेंगे इधर आएंगे यह math function आकको दिख रहा है function इस पे click करना देन math पे अपना mouse लिख के आना and then इधर से divide पे click कर देना ठीक है जैसे click करोगी कुछ इस टाइक का आख के सामने भी interface open होगा इधर आना नीचे scroll करना आख ठीक है नीचे scroll करने करने करद आख को क्या करना है इस वाले part को आख को copy कर लेना है copy करने कर इधर आना है and इसको जो है control A दबा के control B कर देना है यह हमारा काम हो गया है इधर आना submit rate को copy करना full stop copy मत करना error आजाएगी ठीक है इधर आना insert name पे click करना and then add पे click कर देना so यह हमारा काम हो चुका है second वाला भी इधर आएंगे अब वापिस condition cases को skip करना है नहीं करना है चीक है इसको करना पड़ेगा जरूरी है इधर आना इधर आने के बाद जो है आपको याली यह file को कहां पर find करना है यह मुझे देखना पड़ेगा एक second देना guys गीरा condition पे click करना यह arrow पे and then case on custom condition पे click करना ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है इधर आना है नीचे scroll करना है इसको जो है आपको copy कर लेना है यह मैंना copy कर लिया है वापिस से back आना है back आना है इसको इधर paste करना है and then इधर one लिखना है ठीक है then add पे click कर देना यह मैंना add पे click कर दिया ठीक है उपर इधर आएंगे नीचे scroll करेंगे इस null वाले part को copy करना यह मैंना copy कर लिया ठीक है इधर आउंगा and then इसको जो है मैं paste कर दूँगा then इसको जो है रहे है जीरो इसकी value दे दूँगा ठीक है इंवर्टिट को मा को कॉपी नहीं करना इधर आगो ठीक है यह इंसेर्ट नेम पे मैंने पेस्ट कर दिया है कुछ इस टाइक का का भी दिखेगा है एड पे क्लिक कर देना यहाला काम भी हमारा हो गया है अब आपको क्या करना है बैक आना है नीचे स्कूल करना है यह आपको जॉइन करना है इसको तो कैसे करेंगे इधर आएंगे वापिस से इधर आके जॉइन को आपको दिख रहा है इस पे क्लिक करना इस पे क्लिक करने का इसको सिलेक कर लेना बस एक क्लिक करोगे स्लेक्ट हो जाएगा इधर लोड हो जाने तो इसको एक बार लोड हो गया है इधर आएंगे चीक है इधर आने के बाद जोए आप देख रहे हो जोए पैंसिल का इकन दिख रहा है इस पैंसिल का इकन पर क्लिक करना सक्सेस रेट को डेट से चेंज कर देना एंड जॉइंड इनको डेट से चेंज कर देना ठीक है यह मेरा काम हो चुका है सेवन से लेकर fog तक इधर आना इसको जो है नीचे स्क्रोल कर देना सबसे नीचे स्क्रोल करना इधर से यह fog है उसके लाद यह merge preparation है multi-day snowfall total है multi-day preparation total है यह चारों तो हों गई होंगे definitely merge preparation, merge snowfall, snow depth and time observe तो merge preparation है multi-day snowfall नहीं है and snowfall depth है time, temp minimum क्या था वो मैं एक बार देख लेता हूं merge preparation है merge snowfall है तो एक एक करके करता हो गई sorry merge preparation and merge snowfall है snowfall के बाद क्या है snow depth है और fog हमने select कर लिए time observe यह वाला select कर लिया बस आका काम हो गया है review पे click कर देना review पे click करने के बाद add to recipe पे click कर देना यह अपने आप हो जाएगा इसके वाद आक को कुछ करने की जरुबत नहीं रहेगी आलट जो task complete हो जाएगा आपका यह अलट task complete हो गया है नीचे scroll करेंगे अब आपको क्या करना है publish to BigQuery करना है बहुत easy task है बतातो कैसे करना है यह हमारा काम हो गया है अब आपको क्या करना है इधर run पे click कर देना है जैसी run पे click करोगे उसके बाद यह जो है कुछ stack के interface आके सामने show करेगा इसमें आपको क्या करना है नीचे scroll करना है create csv पे click करना है जैसे click करोगे BigQuery पे click करना then data prep पे click करना then create new table पे click करना चीक कुछ stack कर लोड हो जाएगा इससे ऐसा ही रहने दो truncate everything पे click कर देना इधर जो name दिया गया है आपको ठीक है name को आपको change करना है काई से change करना है मैं आपको बताता हूं thatse go to click on the left即 scroll कर देना है नीचे scroll करना नीचे scroll कर ओगे करता जाना exactly name आपको QuemTw息 में यह अधर कर ल Так यह आ, इसको आपको जो है copy कर लेना है यह मैंने copy कर लिया है इधर आना इस नाम से change कर देना है इंद बस update पक्लिक कर देना है आपका जो काम है वह हो जाएगा बहुत जल्दी ठीक है तो वेट करो एक और अपडेट पे क्लिक करना तो यह जो है वेन पब्लिशिंग टो बिक्वेरी आउटपुट कॉलम नेम तो अब आपको क्या करना है इसने ऐसा बोल आई कि अगर ऐसी एरर आती है क्या बता करेंगे वह आएंगे अगर आपको क्यों ऐसा दिखर आ है तो क्या करना को इदर से कैंशल पे खर कना है अगर ऐसा है तो अब आपको क्या करना है अब आपको जो है रन द जॉब ओपन देटा सेट परेमेटर रसेपी अगेन हमने ओपन कर लिए देन डेटा डेटा पर किन क्विक्क्ली फिक्स अप इसु विद्ध कॉलम रुविंग अल्द स्पेशल केरेक्टर क्लिक ओन दे शेवरॉन नेक्स्ट तो एनी कॉलम एंड चू इस पर क्लिक करें इधर आने के आद Children करना है इसको कैसे करना रेनिम तो बतातो वह आप इसे नीचे स्क्रacement और इसक प्रय्द मैं यहां हो गया है उसके बाद जो है आपको क्या करता है अगेन रन पर क्लिक करना परet नीचे स्क्रूल्र करनेे create csv file पे click करना and then BigQuery पे click करना then data prep पे click करना and then create new table पे click करना and जा इधर आपका जो नाम है जो हमने अभी copy करा था आखरी में इधर paste करना truncate the table every run पे click करना and then update पे click कर देना उसके बाद बस wait करना जब तक यह run हो रहा है ठीक इसे run पे sorry guys एक second एक second इसके आखको सीधे run पे बस click कर देना है और कुछ आखको changes करने की जरुवत नहीं है यह run हो रहा है इधर आप देख सकते execution stages जो है वो load हो रही है इधर देखो इधर run होना start हो गया है जैसी यह complete होगा वैसे ही हम अपने task को check करेंगे आखको लास्ट आज जो है बड़ी easily complete हो जाएगा तो मैंने बहुत easy way में आखको बताया है एक बार यह run हो जाए देन मैं आखको check my process पे click करके भी बताता हूं तो wait करो guys एक बार इसे run हो जाने दो कुल्ट करों होगे टास्क कंप्लीट हो गया हैये सब आखको क्लिप करना है इस पर इस पर फिल्क करना अगर एस नहां तो and back पर क्लिक करना end let पर क्लिक करना summer वीडियो में मिलता गया झाली वीडियो में तब तक ले गुड़Α